जैमाता दी दोस्तों मेरे चैनल जोती किचन व्लोग में आपका स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि दिवाली 2022 को कब है और पूजा का मूरत क्या है और गनेश विदी पूजा के बारे में भी भात करेंगे परतेक वर्ष कार्तिक में आमावस्या तिथी को दिवाली का त्यहार मनाया जाता है पूरा भारत वर्ष इस पर्व का अलग ही हर्ष और उलास देखने को मिलता है इस दिन दोस्तों पूरा देश दिये की रोशनी से जगमगा उठता है हिंदु धर्म में दिवाली सुक समर्दी वाला त्यहार माना जाता है धार्मिक मानता है कि मा लक्ष्मी अपने भक्तों के घर पदारती है और उनों को धन्य धान्य का आशिरवार परधान करती है साथ ही कहा जाता है कि दिवाली के दिन प्रभु श्री राम रावन पर विजे प्राप्त करके अयोध्या लोटे थे चोदा वर्ष का वनवास पूरा कर भगवान राम के अयोध्या लोटने की खुशी में लोगों ने अयोध्या में दिये की रोशनी से अयोध्या को सजा दिया था तब ही पूरा देश इस दिवाली को मनाता है इस दिन लोग दिवाली दीपक जलाकर पठाके फोड़ कर खुशी को मनाते हैं तो चलिए जानते हैं इस दिन दिवाली का मुर्थ कब है और पूजा विदी क्या है इस दिन कार्थिक मा की अमावस्तिया तिती 24 और 25 अक्तूबर दोनों दिन ही पढ़ रही है दोस्तों लेकिन 25 अक्तूबर को अमावस्तिया तिती परशोत काल में पहले ही समात हो रही है वे 24 अक्तूबर को परशोत काल में अमावस्तिया तिती होगी इस दिन अक्तूबर को ही पूरा देश में दिवाली का उतिहार मनाया जाएगा दिवाली पर शुम मूर्त में गनेश लक्षमी की पूजा विदी पूजा की जाती है पहले कलश को तिलक लगाकर पूजा अरम करें दोस्तो इसके बाद फूल और चावल लेकर मा लक्षमी गनेश की प्रतिमा का ध्यान करें और फिर इनकी प्रतिमा के सामने फूल और अश्चत अरपन करें फिर दोनों प्रतिमाओं को उठाकर थाली में रखें और दू, दही, शै, तुलसी, गंगा जल से इशनान करें दोस्तो इसके बाद स्वस जल से बारा इशनान कराकर चौंकियों पर मूर्ति को स्थापित कर दे और गनेश लक्षमी को टीका लगाकर माला पहना कर और इसके बाल गनेश लक्षमी की सामने मिठाईया, फल, फूल और सोने के अबूशन रख दे और पैसे भी रख दे, पूरा पिरवार माला लक्षमी की आरति करे दोस्तो आशा करती हूँ कि मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो मुझे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और हैपी दिवाली दोस्तो चैमाता दी